नमस्कार दोस्तों आपके अपने ही गुड लिविंग चैनल पे और भाई जो आज का वीडियो है वो बरसात के सीजन में एक ऐसा लगने वाला प्लांट है जो कि आपके घर की खुबसूरती बढ़ाने के साथ साथ आपके हेल्दी लाइफस्टाइल के लिए भी बहुत ज़् योगी है तो यह है दोस्तों कड़ी पत्ते का प्लांट और जिसके भी घर में कड़ी पत्ते का प्लांट नहीं है इस टाइम आप चाहे उसके बीज से इसको उगा सकते हो या फिर आप इसकी स्टेम तोड़के पैंसिल जितनी मोटी स्टेम तोड़के कहीं भी उगा दो पे नई ने ग्रोथ आ रही हो लेकिन हो थोड़ी सी मैच्चोर स्टेम तो ऐसी स्टेम से भी आप इसको उगा सकते हो तो ये दो तरीक के हो गए अभी एवर ग्रीन प्लांट है अच्छी संलाइट भी इसको चाहिए होती है लेकिन बरसात के टाइम में दोस्तों बहुत अराम से आप इसको उगा सकते हो तो अब आते हैं इसके फायदों के उपर जिसके कारण की आपको इसको लगाना चाहिए और जैसा कि मैंने बोला हेल्दी लाइफ स्टाइल तो चलिए लगाने से पहले इसके बारे में कुछ अच्छी अच्छी बाते जान लेते हैं ताकि हम और क्यूरियस हो जाएं इसको लगाने के लिए तो बही जिसको भी हर्ट की कोई भी समस्या हो हाई बीपी लो पीपी इस तरह की जिसका कॉलेस्ट्रोड लेवल बढ़ गया हो तो उनके लिए तो बही ये जो करी लीव्ज हैं कडी पत्ता जिसको बोलते हैं आम भाशा में ये इतने हैं तो उनको तो सुवे सुवए पांसाथ पत्ते अपना धोके इसके चबा लेनी चाहिए और इसके अगर इतने फायदे हैं तो लगा भी लेना चाहिए अब आते हैं इसके और फायदों के उपर जो की आपके बोडी का कोई ऐसा पार्ट नहीं है जो इससे फायदा नली सगे, यह समझ लो, तो हर्ट के लिए तो है यह बेनिफीशल, डाइबिटीज के लिए भी दोस्तों बहुत अच्छा है, और जिन भी लोगों में पीले पन की समस्या है, यह समझ लो, आइरन की समस्या है कहलो, या खून कम बनता है, तो उनके लिए भी रामबार हैं, क्य होती हैं, वो आइरन का रिच सोर्स है, तो अगर आप इसको चबा लेते हो, तो एनीमिया की शिकायत अपने आप से ही कम हो जाती है, चाहे आप इसको चटनी बना के लो, चाहे आप इसको ऐसे ही चबा लो, या दोस्तों कुछ लोग तो इसका पेस्ट सा बना के धही के साथ mix करके भी खा लेते हैं और किसी भी तरीके से आपने इसको consume करना है वो आपका अपना तरीका है लेकिन हर तरीके से आपको यह benefit ही देगा और दोस्तों अब तो यह पूरे world में famous हो चुकी है यह कड़ी पते तो बहार तो अब यह मान लो इसकी जो dry leaves भी है ना वो भी इतनी costly विकती हैं कुछी दिन पहले में इसका वीडियो देख रही थी पता नहीं कितना 85 gram कुछ का packet था वो सुखा हुआ और वो बड़ा costly था और हमारे आतों भी जंगे जंगे अराम से हुग जाते हैं तो बरसात में तो आपको चमक नहीं है या बाल rough है तो वो लोग भी इसका बहुत use करने लगे हैं किसी भी तरिके से इसका paste बना के या जो अपना syrup सा बनाते हैं ना बालो को shine देने के लिए या sprinkle करते हैं hair wash से पहले तो वो भी इसका use अपने hair wash में करते हैं और नहीं तो भी अपने paste बनाना है तो paste भी बना सकते हो आप अपनी हीना बगएर के साथ mix करके या जो हीना नहीं लगाते वो दही के साथ इसका paste बना के लगा सकते हो वालो में और आप बाल दोने के बाद खुद ही महसूस करोगे कि पहले से आपके बाल जादा आपको मजबूत नजर आएंगे वो इसलिए दोस्तों क्योंकि जो कड़ी पत्ते के जो पत्ते हैं उसमें इतने सारे vitamins और minerals होते हैं जो कि हमारी body के लिए skin whitening का भी काम करते हैं और ये समझ लो premature जो graying होती है उनके लिए भी बहुत helpful है antioxidants हैं इसमें बहुत सारे हमारी body को detox करने का भी काम करते हैं और जितने भी free radical होते हैं हमारी body में उनको remove करने का भी काम करते हैं जादा तर बिमारियों की जो जड़ होती है वही होती है और जो हमारे body में गंदे bacteria होते हैं उनको भी निकालने का काम करते हैं और skin के लिए आप इस तरह से कर सकते हो face mask भी इसका बना सकते हो तो जैसा कि मैं कई वर बना लेती हूँ तो मैं तो भी इसको दही के साथ mix करके इसकी पतियों को पीस के और थोड़ी जिर face पे लगा लेती हूँ तो उससे भी क्या होता है आपकी skin बहुत healthy हो जाती है क्योंकि इसमें already इतने सारे minerals होते हैं और उपर से दही है वो तो वैसे skin whitening का और मोस्चराइज करने का काम करती है skin को तो इस तरीके से भी आप इसको use कर सकते हो और भाई और क्या बताऊं इसके बारे में ये दोस्तों liver को भी detoxify करने का काम करता है जिन लोगों का belly fat बढ़ा हुआ है liver में को infection है तो उसके लिए भी बहुत अच्छा काम करता है जितने भी आपके body में मतलब toxins हैं उनको remove करने के साथ ये antioxidants का भी काम करता है anti-inflammatory का भी काम करता है और आपके liver को protect रखता है oxidative stress से damage से और infection से तो और इसके use जो मुझे ध्यान आ रहे हैं अभी weight loss के लिए भी लोग इसे use करते हैं भी कम हो जाता है आप पहले से ज़्यादा सुंदर चमकदार और बिलकुल एक अच्छी सी shape में आप नजर आते हो अगर आप इसका कड़ी पत्ते का use करना शुरू कर देते हो और अनिमिया का तो मैंने बताई है खून की कमी जिसको उसको तो जुरूर यह जुरूर लेना चाहिए और सबसे बड़ी बात दोस्तों कई बार ऐसा होता है बढ़ती उमर के साथ साथ blood circulation जो होता है न हमारे शरीर में जैसे पैरों में या पैरों तक गुटनों में कम पोंचता है तो blood circulation को भी improve करने का यह कड़ी पत्ता काम करता है आपको जुरूर लेना चाहिए और कहते हैं भी eyesight को भी बहुत अच्छा करता है तो यह समझ लो कि वैसे तो मैं बता रही हूँ देखो अपनी सोच के हिसाब से लेकिन अगर देखो इसके इतने सारी यूज है इतने सारे इसमें विटामिन मीनरल्स है तो मुझे नहीं लगता शरीर का ऐसा कोई भी अंगूगा कि जिसको यह benefit ना पोचाता हो और कहते हैं कि डाइजेशन को भी बहुत अच्छा कर देता है यह अगर आब वैसे ही लेते हो तो और जो भी bacteria हैं अच्छे नहीं हैं हमारी body के लिए उनको भी remove करने का यह काम करता है तो बहुत सारे इसके use हैं आपको जरूर लेना चाहिए कड़ी पत्ता जरूर लगाना चाहिए इस मोसम में और इस मोसम में मैं इसलिए वीडियो बना रही हूँ क्योंकि दोस्तों मैं करकाट के भी आपको बताती तो मैंने तो वैसी गमलों में बहुत सारे लगा रखे हैं यह और मैंने तो बीज से उगाए थे और इस टेम आपको ने इसके बीज भी बरसात में इसके black वाले बीज आ जाते हैं तो उनको भी आप इसको उगा के लगा सकते हो और जिसको जादे जल्दी है तो भी इस तरह की मोटी सी स्टेम तोड के जिस पे नहीं नहीं ग्रोथा रही हो तो उसको भी आप जरूर उगा सकते हो और बहुत अच्छा है दोस्तों इसमें इतने vitamin minerals है South Indian food में तो हम इसका उपयोग देखते ही हैं लेकिन असल में दोस्तों इसके बहुत सारी उपयोग हैं और अब तो बहुत सारे लोगों को पता भी चलने लगी हैं और ऐसे ही खालेते हैं अब तो सुबह सुए मैं भी कई बार ध्यान आ जाये तो इसके पत्ते डाल लेती हू मुँ में और वैसे अगर मैं हेर मास्क बनाओ या फेस का मास्क बनाओ तो इसके पत्ते में जरूर एड़ करती हूँ तो वो भी आप कर सकते हो जैसा कि मैं तो अपना एक्सपिरियंस बता रही हूँ बहुत अच्छा रहता है ये तो आपको किसी भी तरीके से लेना हो चाह के पास ये प्लांट नहीं हो तो वो जरूर हो गया इस मोसम में और इस तरह की नईनी जैसे ग्रोथ हा रही हो न तो उस डंडी को भी आप डिरेक्ट लगा सकते हो तो ये है बहुत उप्योगी है घर की सुंदर्ता को बढ़ाने के साथ साथ आपके हेल्थ के लिए भी कुली और एक चरीर में भी कोई कमी नहीं लगेगी और बोडी भी बहुत हलकी से लगेगी तो आपको लग जाएगा कि हाँ कड़ी पत्ते के फायदे हो गए है और भई हमारे यां दो तिन दिन से लगातार बरसात हो रही है लगातार मतलब ये समझ लो रूकी नहीं रही है हो ही जा रही है हो ही जा रही है तो इस मुसम में तो वही कड़ी पत्ता जरूर लगाना बनता है अगर आपके पास नहीं है तो बस घटा चाही रहती है अब तो अभी भी चाही हुई है शाम से का भी टाइम हो रहा है बरसात हो ही रही है अभी भी तो उमीद है आपको थेंक यू वेरी मुच